आज हमारे साथ हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री किसान नेता हुक्मदेव नारायण यादव। समाजवादी चिंतन, लोहियावादी चिंतन, गांधीवादी चिंतन, दीनदयाल उपाध्याय का चिंतन, इनको एक दृष्टि से हम इनको मानते हैं कि ये अपने आप में संगम है सब चीज़ों का। और आज एक हम अहम विषय पर इनसे बात करना चाहेंगे, जाति धर्म को लेकर, पंथ को लेकर के समाज में कभी रामचरितमानस को लेकर के बहुत सारे विवाद इस समय खड़े हुए हैं। हाल ही में कल राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख mohan bhagwat जी ने एक बयान दिया है और उन्होंने ये कहा है कि जाति व्यवस्था ब्राह्मणों की देन है। हम इनसे इस जाति व्यवस्था पर mohan bhagwat के दृष्टिकोण को लेकर चर्चा करते हैं।
देखिए, mohan bhagwat जी ने ब्राह्मण शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है। ब्राह्मण शब्द के अलावे दूसरा शब्द है, दूसरा शब्द है, वो शब्द है शायद पुजारी या कुछ ऐसा। तीसरी बात है, आदरणीय mohan bhagwat संघ के प्रधान हैं और मार्गदर्शक हैं। संघ की यात्रा शाश्वत है और सनातन है। हम रहें या न रहे, देश रहेगा। mohan bhagwat जी ने जो कहा है वो किसी जाति के लिए नहीं कहा है। और अगर उनके शब्द से कोई जाति, जाति वाले अपने को जोड़ रहे हैं तो वही mohan bhagwat, mohan bhagwat जी की श्रेष्ठता को सिद्ध कर रहे हैं। गीता की बात करते हैं, गीता में भगवान कृष्ण ने लिखा है चातुर्वर्ण्य मया सृष्ट गुण कर्म विभाग स। गुण और कर्म माने है क्या? ये जो व्याख्या करने वाले हैं, कहीं उसमें लिखा हो जन्म, कहीं जन्म लिखा हो, लिखा है गुण और कर्म। गुण माने योग्यता, कर्म माने क्या कर रहा है।
तो आपका आज से मैं, मैं आपकी बात काट रहा हूँ बीच में।
तो आप एक मिनट, हाँ, हाँ, हाँ।
आपका आज से ये है कि जाति जन्म से नहीं बल्कि कर्म से है और यही शास्त्र सम्मत है और mohan bhagwat जी यही कहना चाह रहे हैं।
फिर देखिए आप स्वयं भटकते हैं।
जी
सवाल है वर्ण का, आप कहते हैं जाति।
नहीं, मैं जाति से शुरुआत कर रहा हूँ, वर्ण पे तो मैं आया ही नहीं हूँ सर।
नहीं, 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 नहीं।
जी जी
कहीं भारतीय वे, वेद है, वेद चार वेद, छह शास्त्र, एकादश उपनिषद, यह आधार ग्रंथ है।
जी। जी।
चार वेद, छह शास्त्र, खट दर्शन
हम्म। जी।
और एकादश उपनिषद, जिसको ब्राह्मण ग्रंथ कहते हैं,
हम्म। हम्म।
उन ग्रंथों में मैं चुनौती देता हूँ, अगर हिंदुस्तान का कोई धर्माचार्य और पंडित उन चारों ग्रंथों में मुझे जाति नाम से कोई बता दे तो मैं उनकी गुलामी करूंगा, आ नहीं तो उन लोगों को खड़ा होकर के mohan bhagwat से क्षमा याचना करनी चाहिए। दूसरी बात, हमारे वेद में है आश्रम व्यवस्था। उस समय वर्ण भी नहीं था, आश्रम। आश्रम माने ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थ आश्रम, संन्यास आश्रम। सात सात सौ बरस मान के समाज के सभी के लिए ये चार आश्रम थे कि पच्चीस बरस तक की आयु तक सभी लड़के लड़कियों को, सभी, जब मैं सभी कहूँगा तो सभी, उसमें कोई जात नहीं है, सभी पच्चीस बरस तक के समाज के सभी बच्चों को ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए गुरुकुल में शिक्षा लेनी पड़ेगी। वो गुरुकुल जहाँ समान शिक्षा होगी।
हम संक्षिप्त में अपनी बात कहें, आपसे बड़ी काम की बातें हमको करनी है। तो जाति व्यवस्था पर आप बोल रहे हो तो आपने स्पष्ट कर दिया। mohan bhagwat जी ने जो कहा है वह बिल्कुल शास्त्र सम्मत का है, किसी वेद शास्त्र में जाति का उल्लेख नहीं है। और आपने चुनौती भी दे दी है कि कोई जाति का उल्लेख बताए तो मैं उसकी चुनौती स्वीकार करता हूँ। आपकी चुनौती हम भी जो है लोगों के बीच में रखेंगे कि वो आपकी चुनौती को कहाँ तक स्वीकार करते हैं। चारों वर्णों की बात हम आपकी आगे बढ़ा रहे हैं, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास। अब इनको जो थोड़ा सा संक्षिप्त में बता दीजिए।
देखिए, मैं कहा ना कि वो था तो सब पर नियम था। जब वैदिक काल के बाद त्रे, त्रेता का युग आया, राम का युग आया, तो समाज का जो विकास हुआ आगे, संख्याएं बढ़ी, लोग बढ़े, तो उसमें कुछ परिवर्तन करना पड़ा। उस समय के हमारे ऋषियों ने परिवर्तन किया। तो परिवर्तन करने के बाद तब वो जो आश्रम व्यवस्था थी उसको कहा वर्णाश्रम। आश्रम से हो गया वर्णाश्रम। तो वर्णाश्रम में हुआ कि वर्ण क्या, तब कहा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र।
जी।
समाज को चार भाग में बांटा। जैसे सरकार के नौकरी में होता है class one, class two, class three, class four. एक ही जात का आदमी क्लास वन में भी है, क्लास टू में भी है, क्लास थ्री में भी है, क्लास फोर में भी है, एक ही जात का आदमी। ये जो वर्ण वाला आया, चार वर्ण में बना कैटेगरी, उनको कहा समाज में कि अब काम के अनुसार, श्रम के अनुसार विभाजन कर दीजिए, क्योंकि हमारी संख्या बढ़ रही है।
जी।
तो उसमें कहा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र।
तो कहा ब्राह्मण का क्या कर्म होगा? ब्राह्मण, तो ब्राह्मण के कर्म निर्धारित कर दिए गए, जो गीता में ब्राह्मण के एक एक ग्यारह, दस या ग्यारह उनके योग्यता मापदंड है कि ये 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 करने वाला ब्राह्मण, उसी तरह ये ये करने वाला क्षत्रिय, और कृषि गोरक्ष वाणिज्यम वैश्यकर्म स्वभावजम, और समाज के अंदर जो सभी लोग हैं उन सबों की सेवा करने के लिए एक वर्ग होना चाहिए, उसको हम कहेंगे शूद्र।
जी जी।
सेवा, सेवा का मतलब चाहे स्वास्थ्य का सेवा हो, चाहे शिक्षा की सेवा हो, चाहे वो परिवहन की सेवा हो, सब में सेवा लिखा रहता है, सब में सेवा, चाहे प्रशासनिक सेवा हो, सब सेवा है।
जी। जी जी।
मैं सबको कहता हूं कि ये हटा हटवाओ पहले, ये प्रशासनिक सेवा, भारतीय सेवा, कैडर माने क्या,
हम्म हम्म। जी जी।
राज्य सरकार का। तो ये जो सेवा शब्द जोड़ा गया उसके साथ, अर्थात सेवक, सेवक माने जो नहीं, सेवक माने जो समा, विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में समाज की सेवा करे, उसको कहा जाएगा शूद्र।
शूद्र। जी।
शूद्र माने न नीच है।
आ, ए, ए, एक बात बीच में जो आ रही है, आपने मानस का जिक्र किया, आ, बहुत चर्चा में आ रही है वो जो चौपाई है, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी ये सब ताड़न के अधिकारी, जो इस तरह के जो विवादित विषय हैं, क्या ऐसा संभव नहीं है कि हमारे धर्म धर्म ग्रंथों में कुछ ऐसा जो लिखा हुआ है जिनको लेकर के विवाद है उस पर चिंतन मनन हो आज के समय में जो है?
तो अगर राम और क्या कुरान में और बाइबिल में जो जितना लिखा हुआ है,
जी।
वैज्ञानिकता के आधार पर सभी का विश्लेषण होना चाहिए।
मैं कुरान बाइबल सबकी ही कह रहा हूँ, सारे धर्म ग्रंथों में सब आ गया है, मैं किसी राम रामचरित मानस को लेकर नहीं कह रहा।
नहीं, आ, आ, हाँ, हाँ, आगे सुनिए, आप, आप आइए वैज्ञानिकता, रामचरित मानस साहित्य के हिसाब से वो महाकाव्य है, नाट्य महाकाव्य महान, उसमें अनेक पात्र हैं, अनेकों,
जी। जी। जी जी।
और उसमें जो पात्र जिस समय आया है, जो पात्र, उस पात्र के अनु, वो पात्र, पात्र के गुण और कर्म, फिर याद रखिए, पात्र के गुण और कर्म के अनुसार ही उस पात्र से डायलॉग कहवाया गया है।
जी जी।
उसी तरह रामचरित मानस में कहने वाले पात्र अलग अलग हैं, अलग अलग। तो जो कुपात्र है वो कुपात्र की भाषा बोलेगा, जो सुपा, सुपात्र है वो सुपात्र की भाषा बोलेगा।
जी।
सबरी भी दलित है, है ना?
लेकिन सबरी सम्मानित है क्योंकि सबरी की भाषा और राम की भाषा वहाँ देखिए, राम और सबरी का संवाद है ना।
जी जी।
तो सबरी भक्ति मार्ग में श्रेष्ठ है और उसको कहते हैं राम कि तुम सर्वश्रेष्ठ भक्ति के हो, तुम्हारे में नवधा भक्ति है और तुमसे श्रेष्ठ तो कोई भक्ति में है ही नहीं, तुम श्रेष्ठ भक्त हो। तो एक दलित है सबरी, जो सबरी क्या कहती है, सबरी कहती क्या पंक्ति है, पूछिए किसी को कितनी मार्मिक पीड़ा है। जब राम के बैठी है सबरी तो राम पूछती है कहो कहो माता समाचार कहो, तो सबरी कितनी पीड़ा से कहती है, अधम ते अधम अधम अति नारी, अतिन महु मैं मति मंद अघारी। मैं हूँ अधम, अधम अधम ते अधम अधम तीन बार है अति नारी।
अधम में भी अधम।
अधम कि एक तो मैं वनवासी हूँ, जात में, जात में अधम लोग मुझको कहते हैं। एक मैं जिस परिवार में हूँ उसको लोग अधम कहते हैं, और एक मैं नारी हूँ इसको तो समाज ही सब अधम कहता है। तीन महु मैं मति मंदगारी, और उसमें भी मैं मूर्ख हूँ, मुझको कुछ ज्ञान अक्ल नहीं है। तब आप ही बताइए ना कि हम क्या कुशल बतावे। तब राम कहते नहीं तुम श्रेष्ठ हो, प्रथम भगति संतन के संगा, दूसर मम कथा प्रसंगा, ये नव भक्ति बखान करके राम कहते हैं कि तुम तो नवधा भक्ति है माता, तुम तो सभी पृथ्वी पर जितनी मेरे भक्ति करने वाले हैं सबसे श्रेष्ठ हो तुम। तो जब राम एक निर्धन निर्बल वनवासी अछूत सबरी जब उनको इतनी ऊंचाई पर रखते हैं, वो नहीं दिखाई पड़ता है लोग। दूसरा, जब ये पंक्ति कहते हैं तो वहां पात्र कौन है? समुद्र। समुद्र। राम उस समुद्र को, समुद्र को जब सोचने में है तो समुद्र डर के हाथ जोड़ के खड़ा हुआ।
समुद्र कह रहा है डर करके।
समुद्र माने समुद्र क्या है?
हम्म हम्म।
पात्र में नीच है। अब उसको व्याख्या करिए, उसका खारा है ना स्वभाव में खारा, समुद्र के पानी से कोई कुल्ला भी करता है।
हम्म।
तो मान लीजिए जो इतना खारा स्वभाव का है, कड़वा स्वभाव का, घटिया स्वभाव का,
हम्म हम्म।
तो वो राम के सामने जब हाथ जोड़ के झुका है, तब राम को कहते हैं कि आप कृपा करके बहुत अच्छा किए जो मुझको मर्यादा सिखा दिए, मर्यादा, मुझको मर्यादा में रहना सिखा दिए, शब्द है वहां कि मर्यादा।
मर्यादा सिखा दी। जी जी।
तो राम उसको तो मर्यादा सिखाए, मर्यादा क्या सिखाए वो नहीं वर्णन है। और वो खुद कहता है अपने मर्यादा सिखा दिए, और स्वभाव से हम जो हैं सो, सो, सो स्वभाव हम है ढोल गमार शूद्र पशु नारी, ये तारन के अधिकारी, हम तो उसी में हैं।
ताड़न के अधिकारी हैं।
तो ये ये समुद्र इस डायलॉग को बोल रहा है, तुलसीदास जी नहीं कह रहे, वो पात्र कह रहा है।
चलिए, आज हमसे एक गंभीर विषय पर धर्म कहिए, आध्यात्म कहिए, हुक्मदेव नारायण यादव ने विस्तार से बात की है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।